हाय गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी Tandoori Paneer Tikka एकदम restaurant-style। अगर आप घर पे बनाना चाहते हैं तो सिंपली इस रेसिपी को फॉलो कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी Tandoori Paneer Tikka बनके तैयार होगा, वो भी बिना तंदूर के। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले टिक्का मसाला तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने लिया है पाँच टेबल स्पून दही, हंकर दही लेना है, यानी कि एकदम गाढ़ी दही लेनी है। और इसी के साथ डालेंगे हाफ टेबल स्पून कश्मीरी मिर्च, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर और इसी के साथ डालेंगे वन टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला डालेंगे। इसी के साथ डालेंगे हाफ टेबल स्पून कसूरी मेथी, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर दीजिएगा। वन टीस्पून डालेंगे अजवाइन और इसी के साथ डालेंगे थ्री टेबल स्पून बेसन। अगर आपके पास बेसन नहीं है तो फिर आप सत्तू भी डाल सकते हैं। हाफ टेबल स्पून डाल दिया लहसुन का पेस्ट। इसी के साथ थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे और अब डालेंगे सरसों का तेल। अगर आपके पास सरसों का तेल नहीं है तो आप फिर रिफाइंड ऑयल डाल लीजिएगा, लेकिन अगर आपके पास सरसों का तेल है तो आप यही ऐड कीजिएगा, इससे बहुत ही ज़बरदस्त सा ओरिजिनल टेस्ट आएगा। तो बस सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। पानी वगैरह का इस्तेमाल नहीं कीजिएगा, बहुत गाढ़ी से हमें टिक्का मसाला चाहिए। तो ये मसाला एकदम तैयार है। अब इसमें ऐड करेंगे पनीर। तो मैंने 300 ग्राम पनीर लिया है, उसे बड़े बड़े क्यूब्स में काट लीजिएगा। और अब सारे पनीर को मसाले में डाल लेंगे और इसे जेंटली आप मिक्स कीजिएगा, एकदम हल्के हाथों से या फिर चम्मच की मदद से भी आप इसे मिक्स कर सकते हैं। तो इसी तरह से आप मिक्स कर लीजिएगा, बहुत ही हल्के हाथों से मिक्स करना है। और अब कुछ वेजीज इसमें ऐड कर लेंगे। तो मैंने शिमला मिर्च और प्याज़ों को क्यूब्स में काट लिया था। मैंने ग्रीन वाली शिमला मिर्च का यूज़ किया है, आप चाहें तो येलो या फिर रेड वाली शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे, मसालों में अच्छे से कोट हो जाने चाहिए प्याज और शिमला मिर्च। तो इसी तरह से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। और अब इसे हम पंद्रह मिनट के लिए साइड पे रख देंगे। और जब पंद्रह मिनट हो जाए तो फिर एक स्क्यूअर लेना है। मुझे इसे पैन पे कुक करना है, इसलिए मैंने छोटी वाली यूज़ की है। अगर आपके पास बड़ी वाली स्क्यूअर है और आप डायरेक्ट इसे फ्लेम पर सेकना चाहते हैं तो फिर आप बड़ी वाली लीजिएगा, लेकिन आप पहले इसे पैन में पकाना है, इसलिए मैंने छोटे वाले साइज़ के लिए, ताकि ये पैन में अच्छे से फिट हो जाए। अब अरेंज कर लेना है। तो पहले मैंने प्याज लगाया, फिर पनीर और फिर शिमला मिर्च। इसी तरह से आप अरेंज कर लीजिएगा और स्क्यूअर तैयार कर लीजिएगा। तो इस तरह से मेरे सारे स्क्यूअर तैयार हो चुके हैं। तो अब चलिए इसे पका लेते हैं। एक पैन ले लेंगे और इसे शैलो फ्राई करना है, यानी कि थोड़ा सा तेल का इस्तेमाल करना है। बिल्कुल आपको दो से तीन टेबल स्पून तेल लेना है। और यहाँ पे आप रिफाइंड तेल का इस्तेमाल कीजिएगा और ज़्यादा तेल लीजिएगा तो सारे मसाले उसमें बह जाते हैं, इसलिए आपको बहुत थोड़ा सा तेल लेना है और इसे अलट पलट कर अच्छे से कुक कर लेना है। तो एक साइड आप दो मिनट इसे कुक कीजिएगा, फिर आप इसके साइड्स को टर्न कर दीजिएगा। बहुत संभल के आप स्क्यूअर टर्न कीजिएगा, नहीं तो फिर आपके हाथ भी जल सकते हैं। तो मुझे प्रैक्टिस है, आप संभल के कीजिएगा। तो इस तरह से आप इसके साइड्स को टर्न कर लीजिएगा और एक बहुत अच्छा सा मार्क आ जाएगा पनीर पर। तो टोटल चार से पाँच मिनट तक इसे आपको कुक करना है। पहले दो मिनट आप लो फ्लेम पर कुक कीजिएगा, फिर इसे हाई फ्लेम पर एक अच्छा सा मार्क आने तक कुक कर लीजिएगा। अगर आप चाहें तो आप इसे इस तरह से भी सर्व कर सकते हैं और अगर आप तंदूरी फ्लेवर देना चाहते हैं तो फिर आप इस तरह से इसे हाई फ्लेम पर घुमाते हुए सेक लीजिएगा, क्योंकि आज हम तंदूरी फ्लेवर दे रहे हैं तो मैंने डायरेक्ट पैन पे इसे सेक लिया है। तो हाई फ्लेम पर आप इसे घुमाते हुए इस तरह से सेक लीजिएगा, बहुत अच्छा सा मार्क आ जाएगा, बिल्कुल लगेगा कि आपने तंदूर पे इसे सेका है।
ट्वेंटी से थर्टी सेकेंड तक इसे सेकना है। आप अलट पलट के इसे हाई फ्लेम पर बस तब तक सेक लीजिए जब तक एक अच्छा सा मार्क नहीं आ जाता है। तो हमारी paneer tikka एकदम तैयार है। और उसी दरमियान हम एक चटनी तैयार कर लेते हैं। उसके लिए दो तीन लहसुन, एक हरी मिर्च, थोड़े से धनिए के पत्ते ले लेने हैं और दो टेबल स्पून मैंने दही ले लिया है। वन टीस्पून नमक डाल देना है। पानी वगैरह का इस्तेमाल नहीं कीजिएगा, आपने इसे गाढ़ा तैयार करना है। तो बस इसे आप पीस लीजिएगा। तो हमारी बहुत ही मज़ेदार सी चटनी तैयार है। Paneer tikka के साथ सर्व करने के लिए इसे रखेंगे साइड पर। और इधर हमारी Tandoori Paneer tikka एकदम तैयार है और ऊपर से थोड़ा सा डाल देंगे नींबू का रस। अगर आप नहीं पसंद करते हैं तो आप स्किप कर दीजिएगा, लेकिन इसे टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस जाता है। तो बहुत ही इजी, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही चटपटे से हमारी Tandoori Paneer tikka एकदम तैयार है। बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह, बिल्कुल लगेगा नहीं कि आपने इसे बहुत जल्दी अपने घर पे बना लिया है और टेस्ट में भी काफ़ी अच्छा होता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे एज ए स्टार्टर सर्व कर सकते हैं, बच्चों को बहुत पसंद आता है। और पनीर अंदर से एकदम जूसी होगा, ऊपर से मसालेदार, बहुत ही अच्छी सी कोटिंग होगी और तंदूरी फ्लेवर होगा। तो बस इसे आप बनाइए और अपने फीडबैक देना मत भूलिएगा कि आपके ये Tandoori Paneer tikka कैसी बनी। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। वन टाइम ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़, take care to all of you, bye.